हलो फ्रेंग्स मैं सर्वे सात्विक टीम की तरफ से आप सभी का वेलकम करते हूँ छोले भटूरे का नाम सुनते ही हम सब के मुझे पानी आ जाता है लेकिन अकसर हमने बजार में जो छोले देखे हैं वो बहुत जादा ओईली होते हैं बहुत मिर्च मसाले वाले होते हैं आज मैं आपके लिए बहुत easy to follow recipe लेकर आई हूँ जिससे आप बहुत सात्विक तरीके से छोलो को बनाएंगे और वो भटूरे के साथ बहुत ही amazing लगेंगे आप मेरी इस recipe को एंग तक जरूर देखें जिससे कि इस बार अपने महमानों को अपतिहार पे इसी तरह छोले बटूरे बना करके खिलाएं अगर आप मेरे चानल में first time आये हैं तो इसको subscribe करें और पैल आइकन दबाना ना भूले तो यहां पे छोले बनाने के लिए मैंने छोलो को दो कप पे छोले लिये हैं और मैंने इनको अच्छे सी सोग कर दिया है minimum 5-6 घंटे के लिए आप सोग करें और यहां पे आपको धिहान देना है कि आपको बहुत मोटा चना नहीं लेना है जो डॉलर चना आता है वो आपको नहीं लेना है आपको मीडियम साइज का चना लेना है तो इसको मैंने अच्छे से भिगो दिया है मैंने करीब दो कप छोले लिये हैं और ये फूल के काफी जादा कॉंटिटी में हो गए हैं जैसके आप देख सकते हैं तो आएए अब हम इन करेंगे यहां पर मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगी कि आप छोलो को या किसी भी दाल या फिर लोगिया राजमा को आप जितना सोब करेंगे उतना जादा उसके न्यूट्रियंस आपके बॉड़ी में एजली एब्सॉर्ब होंगे आजकल हर रेसिपी शॉटकट से त क्योंकि हमें पूरे पोशक तत्व उन चीजों के नहीं मिल पाते हैं तो यहां पर मैं डाल रही हूँ पानी पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है इस चाइम पर क्योंकि कंसिस्टेंसे हैं बाद में इसकी ठीक करेंगे बस आपको इतना पानी डालना है कि जो छोल हैं वो आपके सॉफ्ट तो हो जाते हैं निकिन वो घुट्टे भी नहीं है और बहुत जल्दी पक जाते हैं बट घर पे बनाने का यह एड्वांटेज है कि हम ऐसी कोई चीज ना डाने जो हमारी हेल्थ के लिए ठीक ना हो और हम इसको बहुत ही इजी तरीके से बना सके तो मैं सूखा आमला ले रही हूँ यहां पर मैं चार आमले के पीस डाल रही हूँ आप गिन इसलिए लिजेगा वैसे तो हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी हैं बट कई बार लोग इसको प्रेफर नहीं करते हैं तो इससे बहुत ही अच्छा कलर आएगा तो मैंने गिन के चार आमले इसमें डाले हैं एक मैं इसमें डाल रही हूँ बड़ी इलाइची यानि की लाल इलाइची और यहां मैं एक पीस डाल रही हूँ दाल चीनी यानि की सिनमन का तो यह मैंने थोड़ी खड़े मसाले हां पर यूज़ करें हैं इसके साथ मैं इसमें डालूंगी एक पीचमच नमक, आप अपनी हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और अब हम छोलो के हिसाब से ही नमक डालेगे इन छोलों को मैं थोड़ा कम तड़के वाला बनाऊंगी लेकिन आप एक बार इनको बना के देखिएगा बहुत ही शिंपल मसालों से घर के ही मसालों से बहुत कम तेल में और इन को छोलों का स्वाद जो नहीं स्वाड होगी वह रिसिपी में कहीं पए भी धुबली नहीं पड़ती तो आप इस रेसिपी को ज़रूर इस तरीके से बनाएएगा तो यहां पर अब मैं इसको ख्लोस करूंगी लिटको और इसको हम प्रेशर कुक करेंगे जब भी हम कोई भी चीज प्रेशर कुक करते हैं तो एक बर आप उसको फुल फ्लेम पे एक विसल आने दीजे और उसके बाद आप उसको सिम करके अब जिसे यह छोले हैं तो ज़ादा पाइम लेते हैं कुक होने में तो करीब हम 15-20 मिनिट तक इनको अच्छे से कुक करेंगे यहां पर मैं ले रही हूँ तीन कप मैदा और उसमें मैंने डाला है आधा चमच नमक और आधा चमच हाफ टीजपून बेकिंग पाउडर यहां पर बेकिंग सोडा नहीं बेकिंग पाउडर बेकिंग पाउडर आपके बटूरो को एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनाएगा बटूरो को बहुत अच्छा है गोल्डन कलर देने के लिए और जाली अच्छी आने के लिए मैं डाले हैं इसमें एक चमच चीनी आप इसको दुकर भी मिस मत करिएगा चीनी आप जरूर डालेगा इन सब चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेगे जो उने बेकिंग पाउडर डाला है चीनी डाली है नमक डाला है उन सब चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेगे यहां पे मैं इनको खस्ता बनाने के से मिक्स करनेंगे, आप बटूरे के आटे को सोडे से भी, मतलब जो सोडा आता है, बॉटल वाला, उससे भी आप लगा सकते हैं, बट अकसर हो सबके घर में अवेलेबल नहीं होता है, तो मैं आपको दिखाऊंगे कि अम दही से कैसे अपने बटूरों के आटे को लगाएंग और दही अगर खटा होगा, तो जादा अच्छा रहेगा, तो हम पहले दही को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसी दही वाली कटोरी में मैंने हलका सा लिउक वाम पानी लिया है, और हम थोड़ा थोड़ा पानी को यूज़ करते हुए, अपने बटूरों का आटा लगाएं यह बटूरे इतने जादा मुलायम और इतने स्वादिश्ट बनते हैं, इतने कृस्प बनते हैं, कि आप दो की जगा तीन खाना बसंद करेंगे, और घर के बने हुए हैं, तो सुपर लाइफ भी है, वन्ना बजार के तो एक खाके ही बहुत जादा हेवी सा फील होता है, य इस पूरे आटे को लगाने के लिए मुझे एक कटोरी पानी की जरुरत पड़ी है, वही सेम कटोरी जिससे हमने दही और मैदा का मेजरमेंट खिया था, इन मेजरमेंट्स की तब जादा जरुरत होती है, जब आप कोई भी चीज पहली बार बना रहे हैं, बट अगर आप अगर आप न्यू नहीं है कोकिंग के लिए तो आप अपने अंदाजे से भी सब चीजे कर सकते हैं, तो मैं आप यहाँ पर दिखाऊंगी कि बहुत ज़दा सॉफ भी नहीं है हमारा आटा, आप देख सकते हैं, जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं, उससे थोड़ा सा मिनिममम दो से तीन घंटे के लिए और अगर आपके घर में, मतब अगर आप ठंडी के दिन में बना रहे हैं, तो आप ध्यान रखें कि इसको किसी गरम जगा पे फर्मिंट होने के लिए रखें, तो इसको प्रोज कर जाएंगे, और बरना आप एक कपड़े या प्लेट से थक सकते हैं, हमारी छोले बॉइल हो रहे हैं, तब तक हम इसके लिए एक तड़का तयार करेंगे, तो यहाँ पर मैंने सिर्फ एक टमाटर लिया है, टमाटर की कौंटिटी हम कम ही रखेंगे, क्योंकि हमें छोलों का ओरिजिनल टेस्ट खोना नहीं है, अदरवाइस वो छ छोले बनाएंगे हम बतूरे के लिए और वो छोले की सबजी बन जाएगे, अगर आप जादा टमाटर की प्यूरी यूज़ करेंगे, तो यहाँ मैंने एक टमाटर लिया है, एक हरी मिर्च और थोड़े से अध्रक, करीब एक इंच का मैंने अध्रक के पीसस को चौप कर ल यहाँ पर इसको प्यूरी कर लेते हूं, इसकी एक पाइन पेस्ट बन गया है, अब हम इसका तरक जाएंगे, यहाँ पर मैं छोले बनाएंगे देसी घी में, तो मैंने यहाँ पर एक टेबल स्पून बस देसी घी लिया है, इसमें मैं डालूँगी वान टी स्पून जीरा, इसमें अड़ करें हींग, अगें हींग हमारे डाइजेशन को काफी हद तक इंट्रूफ रखता है, तो हींग आप फिलकोल भी अवाइफ ना करें, और यहाँ पर मैं कोई भी बजार का मसाला नहीं उसकरूं की छोले को बनाने के लिए, अब इसमें चोलों को एक अच्छा करें देली लिर्च, यह बटकल भी तीक ही नहीं होती है, बठाण जिसे कलर बहुत अच्छा आता है, अब मैं इसमें टादें ही तिमाते की गूली, अब रखत हरी मिच्छ तमाते की अब इसी के साथ हम अपने और भी मसाले समयाड करेंगे, यहां पर मैं यूज करें हूँ एक टी स्पून अनार दाने का पाउडर, दो टी स्पून में यूज करें हूँ धनिया पाउडर, आधा टी स्पून अमचूर पाउडर और हमने सभी मसालों को अच्छे से भूनेंगे, फ्रेंस पर वाट्सुएवर रीजन अगर आप भटूरे नहीं खा सकते हैं और आपक मतर कुल्ची की रेसिपी भी ठ्राई कर सकते हैं, मैंने अपने चानल पे उसको पहले पोस्ट किया हूए, उसका कार उपर डिस्पले हो रहा होगा, तो आप उसको जरूर चेक आउट करिएगा, वो कुल्चे बिल्कुल होममेड हैं कुल्चे, ऐसा नहीं कि बजार के कुल् बहुत जादा कम रखी है, तो आप देख सकते हैं, इसी वज़े से हमारा जो मसाला है वो भून तो गया है, लेकिन उसमें से जो ओईल हो ऊज़ा नहीं हो रहा है, हमारा मसाला अच्छे से भून गया है, अब जिस जार में हमने टमाटर प्योरी बनाई थी, उसमें मैंने प बॉल होते हैं और उनका प्रेशर रिलीज होता है, उसी टाइम हम उसको खोल के हलका साम मैश कर लेगे, तो मैं भी आपको लिखाऊंगी हमें किस तरह से मैश करने हैं, जिससे कि पानी और छोले हमारे अलग अलग ना हो और बहुत जादा वो ड्राइड भी ना होगी, तो म से पहले हम अलग करते हैं, अब चाय तो उनको हता भी सकते हैं, रहने भी दे सकते हैं, बट बच्चे नहीं प्रेफर करते हैं, तो मैं इसमें से बड़ी लाइची और आंटी अलग कर लो, देखिए कितना अच्छा कलर आया है, अननेसेसरी जो चाय पती रांके हम कलर लेकर करते हैं, तो आमला डाल के बहुत ही अच्छा कलर आजाता है, तो मैं अपने दाल चेनी, आमला और बड़ी लाइची से निकाल लिया है, मैं आपको तोड की दिखाती हूँ, अगर आपके भीगी हुए हैं, तो आम देख सकते हैं, कितने सॉफ्ट हमारी ये छोफ्ट हमारी चोले बग गए हैं, वो भी बिना सोले से, और बस 15-20 मिनट हमने इनको स्लो खेंपे कुप किया, अपने इसको बहुत हलके हाथ से आप इसको हलका हलका दबा दीजे, बहुत जादा इनको मैश नहीं करना है, बस हलके हाथ से, और अगर आप इसको गरम में नहीं करेंगे, त चोले अलग दिखींगे, तो अपमें कराई में चोले अपने फिकार लेते हैं, तो बहुत ध्यान से हम इसमें अपनी चोलो को आड़ कर देंगे, आज मैं इन चोले बटूरों के साथ मेरे को कौन सी चीज पसंद है, वो मैं आज आज आपको बताऊंगी, तो आप मेरे साथ इस रेसिपी में बने रहे हैं, और हो सकता है, अगर आप उसको ट्राइ करें, तो वो भी आपकी फेवरेट बन जाए, तो अब आप दीखें, अब हम इसको अच्छी से चला लेंगे, और इसको अब हम पकाएंगे, पंधरा सी, 10 से पंधरा मिनित तक, जिसे की जो भी मसाला है, वो छोलो में अच्छे से इंकॉर्परेट हो जाए, और नमक हमने पहले छोलो में डाल दिया था, तो आप इसको चेक करके, कम जादा आपने टेस्ट के अनुसार कर सकते हैं, इसको अब हम कवर कर देंगे, और स्लो फेल पे को फूले देंगे, और एंड में अभी मैं इ जाएंगे, तब हम इसमें और चीजें क्या आइड करें, अब देख सकते हैं, दस मिनिट हो गए है हमारे छोलो को अच्छे से पटते हुए, पॉइल होते हुए, आप देख सकते हैं, बजार बला बिल्कुल भी पॉइल महीं है इसमें, और अब हम इसमें एंड में यही रीजन है कि मैंने पहले लॉंग अलकाडिमेट साबोद नहीं आइड किया, अब हम इसको फिनिश करेंगे, खुब सरे हरे धनिये के साथ, बहुत ही लाजवाब और बहुत ही टेस्टी लग रहा है यह, तो जब तक हमारे छोडे बिकुल तयार हो गए हैं, और टूसरी ग्यास पर मैंने रख दिया है ओईल, जिसमें हम तलेंगे अपने बटूरे का, बहुत ही कम इंग्रीडियन्स कम मसालों से, बजार का कोई मसाला नहीं है, बहुत सात्विक तरीके से हमने यह शोले बने लिए, फ्लेम करती हूँ और अब हम अपने फ्राइ करते हैं बटूर अब हम थोड़ासा ओईल का हाथ लेंगे, मैं आपको दिखाते हूँ, मैं आपको इसमें बताऊंगे कि आप कभी भी सूखे मैदा का यूज बिल्कुल ना करें इसमें, उसे होता क्या है जो आपको ओईल है वो बिल्कुल खराब हो जाता है, तो आप थोड़ासा बस ओईल ले ले, अपने हातों में, पिले अपने हातों को चिकना कर ले और उसके बाद मैदा ले और उसको अच्छे से राउंड जाते, आपको ये ध्यान रखना है कि जोड आपका नहीं आना चाहिए जो हलवाई होते हैं, उनकी मैदा तो बहुत ज़्यादा लूज होती है और वो हात से पटक पटक के बनाते हैं, बट उतने एक्सपोर्ट तो हम नहीं है, तो यहाँ पर मैं आपको चकले बिलन से दिखाऊंगे कि हम कैसे परफिक भटूरे बना सकते हैं, तो हम थोड़ी से ओईल लेंगे और चकले पर लगाएंगे, मैं फिर कह रहे हूँ, आटा कितना पर लूज हो लेकिन आप सुखे मैदा या आटे का बिल्कुल भी यूज़ ना करें, आप थोड़ा सा आटा थोड़ा सा ओईल अपने बेलन पे लगा लेज़े आप बेलन पे लगा लेंगे, तो यह आपका जो मैदा है वो बिल्कुल भी शिपके की नहीं, मैदा जब खमी तो वो वापस से खिच जाती है, जैसे मैं आप देख सकते हैं, मैं उसको उठा रही हूँ, तो वापस से वो अपनी शेप को फॉर्म कर रही है, तो आपको ध्यान रखना है कि आपको एक ही बार में जादा इसको उठाना नहीं है, और इसको evenly बेलना है, मतलब किनाथे और जो बीच का पोर्शन है, वो equally आप इसको बेले, और हमारा पॉल अब अच्छे से करम हो गया है, और जब हम इसको डालना है, तो हमीं खीचते हुए थोड़ा डालना, बहुत इजी है इसको बिलाना, और बहुत ही फूले फूले खसता करारे, जो भटूरे है वो तयार हो जाए मैं यहाँ पर बतूरो का साइज थोड़ा छोटा रख रही हूँ, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा ओईट का नहीं यूज़ करना चाहती हूँ, डीप फ्राइं के लिए देखे, एक ही बार में, तो सेकेंड में ही बतूरा बहुत अच्छे से फूल के तयार, जब तक वो हम आना चाहते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि आपकी कराई में या पैन में इनक ओईल होना चाहिए, जिससे कि आपका जो भटूरा है वो अच्छे से उसमें दीप फ्राइ हो सके, नेक्स टाइम जब भटूरा खाने का मन हो, तो बजार काना खाकर के आप इसको जरूर घ बनाएगा, जब आपको उठाना है तो आपको खीचते हुए, आप थोड़ा सा खीच सकते हैं, क्योंकि ये वापस से अभी शेक फॉर्म कर लेगा, मैं एक बटूरे को निकाल होगी और दूसरे को और टाल होगी, जब हमें डालना है बटूरों को तो हमें फुल फ्रेम पे इसको दालना है, देखें, मैंने उसमें स्पाचला नहीं लगाया है और ये भटूरा भी बिलकुल हमारा कुपबारे की तरह फूल गया है, आपने बहुत सी रेसिपीज देखे हूंगी, उसमें वो कापी टिप्स और ट्रिक्स बताते हैं भटूरे को फुलाने के लिए, ब वो कंप्लीटली आपकी चॉइस है, तो मैं अब आपको इसको सर्फ करके लिखाते हूं, फूली फूले बतूरे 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 बनाएं, तो इस रेसिपी को फॉलू करना ना भूलियेगा